नमस्कार दोस्तों, हम देख रहे थे संस्कृत व्याकरण और वो भी टॉपिक के अनुसार, ट्रिक के अनुसार दोस्तों। क्लास नंबर 11 रहेगी, जिसके अंदर आज हमारा जो टॉपिक रहेगा वाच्य परिवर्तन का रहेगा। और आपके एग्जाम चाहे कोई सा भी रीट हो, सीटेट हो, यूपीटेट हो, एमपीटेट हो, एचटेट हो, किसी भी राज्य का टेट भर्ती का एग्जाम हो, आप उठाकर देख लेना मित्रों, लटलकार के अंदर ही वाच्य परिवर्तन होता है और वाच्य परिवर्तन लटलकार के अंदर है जो आज यहां पर हम अध्ययन करेंगे। ऐसी ट्रिक बताई जाएगी आपको, अगर आप ये क्लास अटेंड करते हैं तो वाच्य परिवर्तन आपको कभी भी कहीं से भी पढ़ने की जरूरत है जो नहीं पड़ेगी दोस्तों। अगर आपको इनके नोट्स यानी संपूर्ण संस्कृत व्याकरण की तैयारी करनी है तो Kuchaman Online Classes के स्टोर से आप है कोर्स के माध्यम से कर सकते हैं। और रही किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए, अगर आप जानकारी चाहते हैं तो इंस्टाग्राम आईडी दी गई है आपको, यहां पर आप मैसेज करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों। तो चलते हैं आज की इस क्लास को। एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी है वो चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत ही मजेदार क्लास रहेगी आज की, और आज ये क्लास के अंदर आप वाच्य परिवर्तन सीखेंगे। तो चलते हैं मित्रों, देखते हैं क्या होता है वाच्य। विश्वास के साथ अंत तक बने रहें और सबसे आपका इंपॉर्टेंट काम, लाइक और शेयर करते जाइए, अधिक से अधिक लाइक और शेयर कीजिए मित्रों। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं वाच्य क्या होता है, वाच्य होता क्या है, क्या होता है मित्रों वाच्य। किसी भी बात को कहने या प्रकट करने का तरीका वाच्य होता है। कोई बात है उसको कहना, उसको प्रकट करने का तरीका ही क्या कहलाता है, वाच्य कहलाता है दोस्तों। अब हम बात करें संस्कृत के अंदर वाच्य की, तो मित्रों संस्कृत के अंदर संस्कृत भाषा में वाच्य तीन प्रकार के होते हैं, कृतवाच्य, क्रमवाच्य, भाववाच्य। जो कृतवाच्य है आपका, जो कृतवाच्य है इसमें कर्ता प्रधान रहेगा, कर्मवाच्य में कर्म प्रधान रहेगा, भाववाच्य में भाव यानी क्रिया प्रधान रहेगी। तो कर्ता, क्रम और क्रिया, मेन एक वाक्य की हम बात करते हैं तो ये तीन चीज होती है मित्रों, और कर्ता है, कर्म है और क्रिया है, ये तीनों अलग-अलग प्रकार के वाच्यों में क्या रहती है, प्रधान रहती है। अब बात आती है कि सर तीन प्रकार के जो वाच्य हैं ये आपने नाम तो इनके बता दिए, लेकिन इनको हम याद कैसे रखें, तो एक एक करके हम पढ़ेंगे। सबसे पहले चलते हैं कृतवाच्य की ओर। यह रहा आपका कृतवाच्य मित्रों, यहां से आपका सब कंप्लीट, सब याद आपको हो जाएगा। देखिए कृतवाच्य, कृतवाच्य में हमने क्या पढ़ा था सबसे पहले, कृतवाच्य के अंदर कर्ता क्या होता है, प्रधान होता है। देखिए यहां पे कर्ता, कर्म और क्रिया। कर्ता आएगा प्रथमा विभक्ति का, कर्म आएगा द्वितीय विभक्ति का और क्रिया आएगी प्रथमा विभक्ति की। मतलब एक दो एक, एक सौ इक्कीस, कर्ता कर्म क्रिया 121। कुछ समझे यहां से? प्रथमा द्वितीया प्रथमा, आया समझ में यहां पर? ये क्या है आपकी विभक्ति है दोस्तों। अब देखिए यहां पे कर्ता है, ये प्रधान रहेगा। यहां पे कर्तृवाच्य के अंदर कर्ता क्या रहेगा? आपका प्रधान रहेगा। और क्रिया किसके अनुसार लगेगी? क्रिया आएगी इसमें कर्ता के अनुसार। क्रिया किसके आधार पर लगेगी? कर्ता के आधार पर क्रिया का प्रयोग होगा। क्रम है जैसा ही क्या करना है आपको लिखना है। तो यहां से जो साथी नोट्स बना रहे हैं और यहीं से क्लास अटेंड कर रहे हैं, जो साथी साथ में ऐप पर जाते हैं वहां से नोट्स है वो लेते हैं तो उनको दिक्कत नहीं है, नोट्स वहां पर मिल जाएंगे। जो साथी यहां पर क्लासें ले रहे हैं उनके लिए जो भी साथी नोट्स बनाए तो इस प्रकार से इनको एक कोष्टक में पैक करना ना भूलें। अलग अलग कोष्टक बनाना है आपको। देखिए इससे याद करना बहुत आसान हो जाएगा। यहां पर देखिए, अब देखिए यहां पे देखिए कर्ता कर्म क्रिया विभक्ति की अगर हम बात करते हैं तो कर्ता में आएगी प्रथमा, कर्म में आएगी द्वितीया, क्रिया में आएगी प्रथमा, मतलब 121। ये आपको इतना ही कर्तृवाच्य में आपको याद रखना है 121 दोस्तों। कुछ आया समझ में? इसी प्रकार हम आगे चलेंगे कर्मवाच्य में, वहां पर आपको याद रखना है 311। क्या याद रखने हैं? 311, इंपॉर्टेंट चीज है, वहां पर आपको 311 याद रखने हैं दोस्तों। ये दोनों आपके वाच्य कंप्लीट हो जाएंगे। और ज्यादातर एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चन बनकर आता है मित्रों, वो आता है कि कर्तृवाच्य से क्रमवाच्य या क्रमवाच्य से कर्तृवाच्य। अगर दूसरा प्रकार का क्वेश्चन बनता है वो बनता है कर्तृवाच्य से भाववाच्य या भाववाच्य से कर्तृवाच्य। कर्म से भाव, भाव से कर्म बहुत कम पूछा जाता है। अब देखिए ये कैसे बनता है दोस्तों। यहां पर देखिए आपको एक उदाहरण दिया गया, राम उद्यान जाता है। यहां पर राम क्या करता है, उद्यान क्या है, कर्म है, जाता क्या है, क्रिया है दोस्तों। अब देखिए हम करता है राम, राम को प्रथमा विभक्ति में लिखिए, क्या बनेगा? राम बनेगा, राम है। उद्यान क्या है, कर्म, और कर्म में कौन सी विभक्ति? द्वितीया विभक्ति। तो उद्यान को द्वितीया विभक्ति में लेकर जाएंगे तो उद्यानम। अब बचती है क्रिया, और क्रिया कर्ता के अनुसार आएगी, प्रथमा के अंदर कर्ता के अनुसार। तो ये देखिए यहां पे क्या बन जाएगी क्रिया, जाता है, जाता है यानी गच, गच यानी गच्छति। ये देखिए राम उद्यानम गच्छति, ये बन गया आपका। ये क्या है, ये कौन सा है, ये आपका कर्तृवाच्य का वाक्य है। परिवर्तन तीनों वाच्य पढ़ने के बाद करेंगे हम कि कर्म से भाव में जाना हो या कर्म से कर्तृ में आना हो। इसी प्रकार दूसरा उदाहरण है, सीता पढ़ती है, सीता करता है, पढ़ती क्या है यहां पे, क्रिया है, कर्म का यहां पे लोप है। तो यहां पे देखिए सीता, सीता अगर हम कर्ता के अनुसार चलेंगे, सीता कर्ता है तो विभक्ति प्रथमा आएगी तो सीता ही। अब कर्म है नहीं यहाँ पे, बात करें क्रिया की, क्रिया में आएगी प्रथमा, तो पढ़ती की क्या हो जाएगी? पटती हो जाएगी। क्या हो जाएगी? पटती दोस्तों। तीसरा उदाहरण और देख लें कर्तृवाच्य का। तीसरा उदाहरण है आपका, मैं बाजार को जाता हूं, मैं बाजार को जाता हूं, वो है यहां पे टाइपिंग मिस्टेक हो जाती है मित्रों। तो क्या कह रहा है? मैं बाजार को जाता हूं, इंपॉर्टेंट वाक्य है ये भी आपके लिए। अब बताइए यहां पे मित्रों, मैं क्या है? कर्ता है आपका, बाजार क्या है यहां पे? कर्म है, और जाता क्या है? क्रिया है। तो मैं का प्रथमा विभक्ति में क्या होगा? अहम होगा। बाजार को आपणम कहते हैं तो कर्म बन जाएगा आपणम द्वितीय विभक्ति के अंदर। और जाता है गच, गच का जाता है, कर्ता के अनुसार लगाएंगे हम, अहम के अनुसार लगेगा तो गच्छामी आएगा। यहां पे क्या आएगा? गच्छामी आएगा दोस्तों। ये देखिए, ये बन गया आपका कर्तृवाच्य। तो मित्रों वाच्य कोई कठिन चीज नहीं है। शायद मेरे को पता है जो साथी पहली बार हमारे साथ जुड़े हैं, लास्ट बार, लास्ट बार जो रीट एग्जाम हुआ था दो सितंबर के अंदर, वापस एग्जाम हो रहा है, उसमें चाहे लेवल फर्स्ट हो, चाहे लेवल सेकंड हो, चाहे पेपर फर्स्ट हो, चाहे पेपर सेकंड, चाहे भाषा फर्स्ट हो या भाषा सेकंड, आपकी जो साथी हमारे साथ जुड़े हुए थे उनसे आप स्कोर है वो पूछ सकते हैं। बहुत अच्छा स्कोर उनका गया है और आपका भी इस बार संस्कृत में टारगेट हमारा यही है कि तीस में से आपके उनतीस सवाल या तीस सवाल सही हो, इनसे कम आपके एक भी गलत ना हो जाए। चलिए मित्रों, ये था आपका कर्तृवाच्य। ध्यान से देख ले, कर्तृवाच्य में आपको याद रखना है वो रखना है एक दो एक, कर्ता कर्म क्रिया। आगे चलिए, नेक्स्ट वाच्य आता है आपका कर्म वाच्य। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट वाच्य रहता है कर्म वाच्य। चलिए देखते हैं इसके अनुसार। कर-, कर्तृवाच्य में कर्ता प्रधान था, यहां पर प्रधान क्या रहेगा? कर्म प्रधान रहेगा। तो देखिए कर्ता कर्म क्रिया, कर्ता है वो तृतीया विभक्ति का आएगा, कर्म में प्रथमा विभक्ति, क्रिया में प्रथमा विभक्ति। प्रधान क्या है? कर्म है, और क्रिया है वो कर्म के अनुसार, कर्म के अनुसार आएगी और आत्मनेपद के अंदर चलेगी। ये लगाकर आत्मनेपद है जो आपको यहां पर बनाना है दोस्तों। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ये। यहां पे आपका सूत्र क्या बनता है क्रमवाच्य में कर्ता कर्म क्रिया का? तीन एक एक, तीन सौ ग्यारह, समझे यहां से। अब चलिए दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट हम निर्माण आगे देखेंगे, पहले ये देख लें क्योंकि यहां पे जो क्रिया लगेगी वो आत्मनेपद में आएगी। तो आत्मनेपद कैसे बनता है? तो क्रिया में मूल धातु में ये जोड़कर आत्मनेपद में प्रयोग, लट लकार से रिलेटेड ही पढ़ना है, लट लकार से रिलेटेड ही एग्जाम में आता है, दोनों चीज दोस्तों। देखिए ये लट लकार में पट धातु है, पटती पटत पटंती, पटसी पटत पटत, पटामी पटावे पटामे।
ये क्या है आपकी? लट लकार के अंदर पट धातु है। अब इसी को हम परिवर्तन किसमें करते हैं मित्रों? इसको लेकर जाते हैं लट लकार आत्मने पद के अंदर। किसमें? आत्मने पद, ये लगाकर आत्मने पदों के अंदर। तो देखिए पटती का हो जाएगा पटियते, पटत का हो जाएगा पटियते, पटंती का हो जाएगा पटयंते, पटयंते, पटसी का हो जाएगा पटियसे, क्या हो जाएगा? पटियसे, पटत का हो जाएगा पटियथे और पठत का हो जाएगा पटियदवे, पटामी का हो जाएगा पटे, पटावे का हो जाएगा पठ्यावे और पटाम का हो जाएगा पठ्यामय। ये आपको याद करना है मित्रों, इनकी कोई ट्रिक मेरे पास है नहीं जो मैं आपको दे दूं और नहीं कहीं पर आपको इनकी ट्रिक मिलेगी। इनको दिन में तीन दिन रेगुलर आपको दस दस बार दोहराना है, जिसके साथ आपके आत्मनेपद है ये याद हो जाएंगे। और विश्वास इतना दिलाता हूं, वाच्य से रिलेटेड आपके एग्जाम में एक परसेंट जरूर आएगा संस्कृत में, इसलिए और आएगा वो हमेशा ही क्रम वाच्य से। क्रम से आपको कृत्रि पूछ ले या कर्तरी से कर्म पूछ ले, ये वाक्य आपको जरूर मिलने मिल जाएगा देखने। अब चलिए क्रम वाच्य का निर्माण करते हैं। तो मित्रों अब देखिए क्रम वाच्य है उसका वाक्य हम कैसे बनाते हैं। देखिए आप, जैसे छात्र द्वारा लेख लिखा जाता है, ये वाक्य है। अब यहां पे देखिए आप, छात्र कर्ता द्वारा लेख कर्म लिखा जाता है क्रिया। चलना किसके अनुसार हमें? कर्म के अनुसार। कर्म के अनुसार छात्र यानी कर्ता, कर्ता के अंदर तृतीया विभक्ति का प्रयोग होगा तो क्या बन जाएगा? छात्रेण बन जाएगा। अब देखिए दो नंबर पे आता है कर्म, कर्म में आएगी प्रथमा विभक्ति तो लेख, लेख का हो जाएगा लेख है। अब बचता है लिखा जाता है क्रिया, और क्रिया में आएगी प्रथमा विभक्ति और वो लगेगी किसके अनुसार? वो कर्म के अनुसार लगेगी, तो क्या बन जाएगा? लिखयते, छात्रेण लेख लिखियन्ते। यहां पर जो ये लिखियते है यह आत्मने पद के अंदर है मित्रों। किसमें है? आत्मने पद के अनुसार है मित्रों, प्रथमा के अंदर आत्मनीय पद। पटियते नहीं पढ़ा था क्या हमने वो दोस्तों। अब आगे हम और वाक्य देखेंगे। इससे पहले यहां पर हम क्या कर रहे हैं मित्रों कि कर्ता है ना, कर्ता, कर्ता को हम प्रथमा से तृतीया में लेकर जा रहे हैं, तो यह परिवर्तन कैसे होता है यह भी देख लेते हैं। नोट, कर्ता है जो प्रथमा में तृतीया से, प्रथमा देखिए स तो ते, यहां पे तृतीया में क्या हो जाएगा? तेन ताभ्याम ते।
सा ते ता, इसका तृतीया में हो जाएगा तैया ताभ्यम ताभि, तत्ते तानी, इसका तृतीया में हो जाएगा तेन ताभ्यम ते, तवाम युवाम यूयम, इसका तृतीया में हो जाएगा तव्या युवाभ्याम युष्मा भी, अहम आवाम वयम, मया आवाभ्याम अस्मा भी। तो मित्रों यह है कर्ता जो प्रथमा में तृतीया में, प्रथमा से तृतीया में जाता है क्रमवाच्य में, वो चीज है ये दोस्तों। प्रथमा से तृतीया में कर्ता की बात हो रही है यहाँ पे। कर्म आपके प्रथमा में आएगा और क्रिया आएगी वो कर्म के अनुसार आएगी, आत्मने पद में आएंगे, आत्मने पद मैंने आपको बता दिए हैं दोस्तों। अब चलिए यहां पर हम देख लेते हैं कर्तृवाच्य से क्रमवाच्य में परिवर्तन कैसे होता है दोस्तों। स पत्रम लिखती, यहां पर स क्या है, कर्ता है, पत्रम क्या है, क्री सॉरी कर्म है, और लिखती क्या है, क्रिया है। स को हमें किसमें लेकर जाना है, तृतीया में, तृतीया में लेकर जाना है, तो स का क्या हो जाएगा, तेन हो जाएगा। अब देखिए कर्म, कर्म में पत्रम, पत्रम है ये द्वितीया में, इसको किसमें लेकर आना है, प्रथम में लेकर आना है, तो पत्रम का क्या हो जाएगा, पत्थर हो जाएगा। अब यहां पे है लिखती, जो लिखती है आपका ये किसमें है, वर्तमान में, वर्तमान में प्रथमा में। अब इसको हमें लेकर तो किसमें जाना है, प्रथमा में ही जाना है, लेकिन साथ में आत्मने पद जोड़ना है, आत्मने पद के अंदर लेना है। तो ये लगाइए, यहां पर हमें चलना किसके अनुसार है, क्रम के अनुसार। तो क्रम पत्थर है यहां पे, पत्थर के अनुसार, तो पत्थर के अनुसार लिखती है, लिख धातु है, इसको हम लिखेंगे तो लिखियते बन जाएगा। प्रथम पुरुष एक वचन में लिखियते बन जाएगा, तो यह लिखियते आपका, समझे कुछ, यह है आपका। दूसरा वाक्य देखिए इसी प्रकार कर्तृ से क्रम का, राम फलम खादती, राम है कर्ता, फलम है कर्म, खादती है क्रिया दोस्तों। अब राम को हम यहां पर राम है वो किसमें मित्रों, प्रथमा में, प्रथमा को लेकर जाएंगे यहां पर तृतीया में बन जाएगा रामेण। फलम यहां पर द्वितीया में, इसको हम यहां पर लेकर जाएंगे प्रथमा में, तो प्रथमा में भी फलम ही रहता है। फलम फले फलानी, फलम फले फलानी, द्वितीया और प्रथमा समान। खादती यहां पर प्रथमा में है, अब इसको हम लेकर जाएंगे किसमें, प्रथमा में, लेकिन साथ में क्या रहेगा, आत्मने पद रहेगा। आत्मने पद देखिए खाद्यते, प्रथम पुरुष एक वचन का रूप खाद्यते, रामेण फलम खाद्यते। ये देखिए कर्तरीवाच्य से कर्मवाच्य बन रहा है, इतना सिंपल है ये।
अब चलिए तीसरे प्रकार की ओर। तीसरा जो हमारा प्रकार है मित्रों वो है भाववाच्य। भाववाच्य की सबसे इंपॉर्टेंट विशेषता है इसके अंदर कर्म नहीं होगा, कर्ता होगा, क्रिया होगी। जो आपका कर्ता होगा मित्रों यहां पर वो तृतीया विभक्ति का होगा और जो क्रिया होगी वो प्रथम पुरुष एक वचन और आत्मनेपद की होगी। प्रथम पुरुष में, एक वचन में और आत्मनेपद में चलेगी। अब यहां पर बात आती है कि जो कर्म नहीं है यहां पे, क्या नहीं है? कर्म नहीं है मित्रों, तो परिवर्तन कैसे हो? हमें किससे करना है? कर्तृवाच्य से भाववाच्य में परिवर्तन करना है। और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं। दो चीज याद रखना आपको, एक तो कर्तृवाच्य, जो आपका कर्तृवाच्य है इससे भाववाच्य, ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है भाववाच्य वाला। कर्तृवाच्य से भाववाच्य या कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य, इनका उल्टा भी हो सकता है। जैसे हम यहाँ पे कर्तृ भाव, कर्तृ से भाव बना रहे तो भाव से कर्तृ भी पूछा जा सकता है, कर्म से कर्तृ भी पूछा जा सकता है। आपको कभी यह नहीं मिलेगा कि आप कर्म से भाव बनाइए, समझे मित्रों। चलिए यहां पर देखिए, यहां पर आपका सूत्र क्या बन रहा है? सूत्र बन रहा है तीन जीरो एक, तीन जीरो एक दोस्तों, कर्तृवाच्य से। यह कर्तृवाच्य आपकी बालक क्रीडति, बालक है क्रीडति। अब बालक क्या है यहां पे? कर्ता है। बालक है क्या है? कर्ता है मित्रों, और कर्ता यहां पे प्रथमा में। क्रीडति ये क्रिया है, ये भी किसमें है? प्रथमा में। अब भाववाच्य के अंदर जाएंगे तो जो कर्ता है वो किसमें चला जाएगा? तृतीया विभक्ति में। और बालक, बालक का क्या बन जाएगा? बालकेन बन जाएगा। जो क्रीडति है आपकी, इसको लेकर जाना है आपको प्रथमा के अंदर ही, लेकिन प्रथम पुरुष के अंदर एक वचन और आत्मनेपद में। आत्मनेपद में क्रीड धातु का बनेगा क्रीड्यते, प्रथम पुरुष एक वचन में, तो बालकेन क्रीडयते। इसी प्रकार दूसरा देखिए, कन्या हसंती, यहां पे देखिए कन्या हसंती दोनों क्या है? प्रथम प्रथम में। बनाना किसको है? इनको, इनको परिवर्तित करना है हमें। कन्या यानी कर्ता को तो तीसरे, तीसरी विभक्ति में, तृतीया विभक्ति में, और जो हसंती है उसको प्रथमा में, प्रथम पुरुष एक वचन, साथ में आत्मनेपद में लेना है इसको, किसमें? आत्मनेपद में। अब देखिए कन्या को हम तृतीया में ले जाएंगे तो कन्या भी बन जाएगा। हसंती को हम अगर आत्मनेपद में ले जाएंगे तो हसियते बन जाएगा, हसियते दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए।
तीसरा उदाहरण भी देख लें एक बार। स पटती, स पटती, ये देखिए स पटती, स कर्ता प्रथमा में है, क्रिया पटती है वो भी प्रथमा में, ये तृतीया में जाएगी, ये प्रथमा में रहेगी, साथ में आत्मनेपद आ जाएगा। चलिए स का, स का तृतीया में क्या होगा? तेन, और पटियते, पटती का पटयते। यह देखिए कर्तरी से भाववाच्य बनाना बहुत सिंपल है, सोच विचार कीजिए, थोड़ा दिमाग जरूर लगाइए, याद आपको हो जाएंगे ये। अब चलिए मित्रों, हमने यहां पे देखिए कर्तृवाच्य से भाववाच्य बना लिया है। अब आगे चलते हैं और कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य में परिवर्तन करते हैं। पहले सूत्र लिख लो, यहां पर दिए गए हैं ये कर्तृवाच्य के। कर्तृवाच्य का सूत्र है एक दो एक। कर्मवाच्य का सूत्र क्या बताया मैंने? तीन एक एक, यही बताया ना आपको। तो करना क्या है? कर्ता को प्रथमा से तृतीया में लेकर जाना है, कर्म को द्वितीया से प्रथमा में लाना है, और जो आपकी क्रिया है उसको प्रथमा से प्रथमा में, लेकिन साथ में आत्मनेपद में लेकर आना है। तो छात्र छात्र है, तृतीया में जाएगा तो छात्रेण हो जाएगा। प्रसनम, प्रसनम द्वितीया से प्रथमा में आएगा तो प्रश्न हो जाएगा। और करोति का, करोति कर क्री धातु है तो इसको आत्मनेपद में लेकर जाइए प्रथम पुरुष एक वचन में, क्रियते हो जाएगा। सीता फलम लिखती, सीता का सीता सीतिया हो जाएगा, सीता प्रथमा से तृतीया में जाएगा तो सीतिया। पत्रम का पत्रम। अब देखिए लिखती, लिखती को हम लेकर जाएंगे आत्मनेपद में तो लिखियते हो जाएगा। बालका कताम श्रवंती, बालकाम बालका कताम श्रवणंती। अब यहां पे देखिए बालक प्रथमा में, इसको तृतीया में लेकर जाएंगे तो बालके। कताम यहां पर द्वितीया के अंदर है, इसको हम प्रथमा में लेकर जाएंगे तो कता। श्रवणती है, इस यह प्रथमा में है, इसको हम आत्मनेपद में बदलेंगे तो सूर्यते हो जाएगा। यह है कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य। कर्तृ से कर्म देख लिया, कर्तृ से भाव देख लिया, और देख लेते हैं कृत्रिम से भाव। अब इस बार हम क्या करेंगे कि यह जो भाव से कर्तृ की ओर चलेंगे। सबसे पहले सूत्र लिख लेते हैं मित्रों। तो यहां पे चलिए हम देखते हैं भाव का। भाव का सूत्र क्या होता है? तीन जीरो एक। कर्तृ का सूत्र क्या होता है? एक दो एक। अब छात्रे, यहां पे देखिए छात्रे, इसको हटा दो बीच में से, क्रम है ही नहीं तो हटा ही दो, यहां पर भी क्रम नहीं है हटा दो इसको। एक एक तीन एक। छात्रे क्रिय क्रीड़ियते, छात्रे में क्या है? तृतीया है, प्रथमा में लाइए तो क्या हो जाएगा? छात्रा हो जाएगा।
किरडयते आत्मने पद में, इसको किसमें बदलना है आपको? प्रथमा के अंदर, तो क्या हो जाएगा? किरडयते, समझे? किरडयते ये क्या है आपके आत्मनेपद में, अब इसको बदलना किसमें हमें? प्रथमा में लेकर जाना है, किरडंती हो जाएगा, किरडंती। ये देखिए, तो इससे ये बन गया। इसी प्रकार अस्मा भी, अस्मा भी तृतीया में, प्रथमा में वयम हो जाएगा, वयम। हसियते आत्मनेपद में, इसको आत्मनेपद से हटाएंगे तो हंसाम हो जाएगा। मया, मया का हो जाएगा अहम और हसियते का हो जाएगा हसामी। ये होते हैं आपके वाच्य। बहुत सारे साथियों के कमेंट आए थे, मैसेज आए थे, जो लास्ट बार रीट के अंदर अध्ययन किया था हमारे साथ, उन्होंने बोला कि सर संस्कृत व्याकरण हमें करा दो। संपूर्ण संस्कृत व्याकरण करवाऊंगा। और जो साथी नोट्स प्लस क्लासें अटेंड करना चाहते हैं, kuchaman online classes ऐप के स्टोर से कोर्स परचेज कर सकते हैं। जिन भी साथियों को कोई भी किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए, वो सभी साथी इंस्टाग्राम आईडी है, नाम दिया गया है, मेरी आईडी है, यहां पर मेरे को फॉलो करके मेरे से जानकारी ले सकते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक जय हिंद, जय भारत।